हेलो फ्रेंट्स, वेलकम तो माई चैनल, फ्रेंट्स दिखिए आज मैं ये एक डबल कलर की डिजाइन का पैटर्न लेके आई हूँ, इस डिजाइन को आप जैकेट में डाल सकती है, स्वेटर चाहे तो बना सकती है, बलाउज में डाल सकती है, या बच्चों के किसी भी स्वे इस डिजाइन को बनाने के लिए हमको 6 के मल्टिपल फंदे चाहिए होंगे, प्लस 4, प्लस 2 एक्स्ट्रा एज स्टीच के लिए, और हमारी ये डिजाइन अच्छे से से सेट हो जाएगी, तो देखिए ये है हमारा पैटर्न, चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे देखिए मैंने 6 प्लस 6 करके 12 प्लस 4 16 और 2 एक्स्ट्रा मैंने टोटल 18 स्टीच इसमें लिए हैं, पहले सलाई से बनाना स्टार्ट करेंगे राइट साइड से, तो सबसे पहले मैं अपना इसमें दूसरा कलर लगा लेती हूँ, आप अपने मन पसंद किसी भी दो कलर में बनाईए, यह डिजाइन अच्छी लगेगी, अब देखिए, पहली सलाई से स्टार्ट करेंगे, अब यहाँ पे स्टार्टिंग से यह हमारा पहला फंदा एज स्टीच, इसको छोड़के एक, तो, तीन और चार, चार फंदे सीधे बिनेंगे, आठ सलाईयों की हमारी यह डिजाइन है, पहली सलाई है हमारी यह, अब दो फंदा बिना बुने उतार लेंगे, यह हमारी एज स्टीच, और इसके बाद चार सीधा दो फंदा बिना बुने उतारेंगे, इसी को हम रिपीट करेंगे, फिर से देखिए, एक, दो, तीन, चार, सीधा, दो फंदा बिना बुने उतार लेंगे, फिर से, एक, दो, तीन, चार, और ये हमारा जो एजिस्टीच है, इसको भी सीधा बिन देंगे, ठीके देखिए, ये एजिस्टीच, ये छे फंदे को रिपीट करते जाना है, लास्ट में ये चार फंदा, और रॉंग साइट से, उल्टे फंदे को उल्टा बिनेंगे, दिखिए, एजिस्टीच के बाद, दो, तीन, और ये चार, और जो दो फंदे हमने बिना बुने उतारे थे, इसको हम फिर से बिना बुने उतार लेंगे, इसके बाद, एक, दो, तीन, और ये चा यह दो फंदे जो बिना बुने उतारे थे, इसको फिर से उतार लेंगे, और लास्ट में, एक, दो, तीन, चार, जो 6 के मल्टिपल करके, प्लास 4 करते हैं, यह वो 4 फंदे यह, और यह हमारा edge stitch सीधा, अब यहां से अपना दूसरा color लगाएंगे, यह देखिए, स्टार्टिंग के एक edge stitch, फिर एक, दो, तीन, और यह चार फंदे सीधे, और जो हमने फंदे उतारे थे पिछली बार, इसको हम एक बार फिर से ऐसे उतार लेंगे, फिर से इनी को repeat करेंगे, यह edge stitch छोड़ दीजे, चार सीधा हमने बिना, दो फंदा बिना बुने उतार लिया अब एक बार फिर से, एक, दो, तीन, और यह चार देखिए, हमने सीधा बिन लिया, दो फंदे बिना बुने उतार लेंगे, फिर जो प्लस फोर है देखिए, दो, तीन, चार, सीधा, और यह edge stitch भी सीधा, दो-दो सलाई, एक एक कलर से हम बनाते जाएंगे, अब रॉंग साइट से, फिर देखिए, edge stitch यह हमारा है, फिर एक, दो, तीन, और यह चार उल्टा, स्वरी, यहाँ पे हम सीधा बिनेंगे, तीन सलाई हमने सीधा उल्टा बिना, यहाँ पे हम सीधा बिनेंगे, उन पीछे, और यह एक, दो, तीन, और यह चार सीधा, उन अपनी तरफ करेंगे, और जो यह दो फंदे उतारे थे, इसको हम एक बार फिर से उतार लेंगे, यहाँ चार सलाईयों में यह फंदा हमारा उतरता ही चला गया है, अब फिर से उन पीछे करेंगे, एक, दो, तीन, चार सीधा, उन अपनी तरफ, एक, दो, फंदे उतार लिए, फिर से उन पीछे करेंगे, एक, दो, तीन, चार सीधा और एज स्टिच उल्टा इस तरीके से, तो यह हमारी चार सलाई की डिजाइन जो है वो देखें, यहाँ पे इस तरीके से कम्प्रीट हो गई, और अब फिर से वाइट लगाएंगे, और इस बार देखिए, यह जो हमारा एज स्टिच है, इसको ह हम उतारेंगे, और यह फंदे हम बीनेंगे, तो अब देखिए, इसको भी हम सीधा बिन लेंगे, और यह बिना बिने उतार लेंगे, अब इसके बार देखिए, यह जो दो फंदे हमने उतार रखे थे पिछली बार, इसको हम बीनेंगे, यह बीनेंगे, और यह चारों में क यह बिने, यानि चार फंदा अब हमारा यह हो जाएगा, तो पांचवी सलाई हमारी है, एक, दो, तीन, और यह चार, यह देखें, यह हमने बिन लिये, और यह जो चार फंदे थे, इसके बीच वाला दो फंदा, इसको हम बिना बुने उतार लेंगे, फिर से, एक, यह देखे इसके उतार लेंगे, लास्ट में, यह एक फंदा, हमारा जो इचाइन का है, और यह एक फंदा आचस्टिच, पांचवी सलाई है, चछटवी सलाई, जो फंदे जैसे हैं, देखिए, यह दो उल्टे, एक आजस्टिच, और एक हमारा पैटर्न का, फिर दो फंदे बिना एक तीन चार उल्टा दो फन्दा बिनबुने उतार लेंगे एक दो तिन चार बिन लिया और दो फन्दा बिन बिनबुने उतार लिया और last का यह और edge stitch दोनों को उल्टा बिन देंगे चे सलाई हो गई देखिये अब यह हमारा जब यहां का फंदा उठाया जाता है तो यह हमारा डिजाइन जो है अच्छे से आता है सामें अब सात्मी सलाई फिर से हम अपना बेस कलर जो है डाग कलर वो लगाएंगे तो यह देखिए दो सीधा एक एज स्टीच और एक हमारा पैटन का फंदा यह जो बिना बुने हमने उतारा था इसको फिर इस बार भी उतार लेंगे सात्मी सलाई में और एक दो तीन चार जिसको हमने बिना था इसको हम सीधा बिन लेंगे राइट साइट से है यह यह फिर से उतार लेंगे जो फंदा हमने उतारा था पिछली बार एक दो तीन यह चार और यह उतार के यह हमारा स्टीच का फंदा और यह हमारा एज स्टीच द देखिए 8th सलाई चौत्य सलाई की ही तरह ये फंदा उतार के एज स्टीच का उन पीछे करेंगे एक फंदा हंसिधा भी नेगे उन अपनी तरफ अब ये उतार भुआ फंदा एक बार फिर से उतार लेंगे उन पीछे करेंगे और 4 फंदे सीधे एक दो तीन चार यह देखिए यह हमने edge stitch बनाया इसको सीधा बिना और यह दो फंदे उतार लिए चार सीधे यही हमारा आटवी सलाई है इसी को repeat pattern करेंगे फिर से तो दो फंदे उतार लेंगे उन पीछे एक, दो, तीन, चार सीधे फिर उन अपनी तरफ दो फंदे उतारेंगे बिना बुने और एक सीधा और edge stitch उल्टा यह आटवी सलाई का हमारा pattern है इसी को repeat करते जाना है तो आपकी यह design adjust होती चली जाएगी फिर से यहां से देखिए अब यह edge stitch है यह दो फंदे हमने जो उतारे इसके किनारे किनारे के फंदे लेते हुए चार सीधा और यह दो फंदा अब हम उतार लेंगे फिर चार सीधा दो उतारेंगे तो एक बार देखिए यह फंदा यहां से अब उतारेंगे तो यह आएगा फिर अगली बार यह उतारेंगे तो यहां आएगा तो यही हमारा इस आप इसको जरूर लाइक करिएगा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिएगा मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिजाइन के संग तब तक के लिए बाए